नमस्कार दोस्तों स्वागे तब का फिर से जडेक्स नियूज में दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि पड़ोसी देश पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा हमला पिछले 48 गंटों से लगातार चल रहा है आतंकवादियों के कंट्रोल में पाकिस्तान की चेक पोस्ट है पाकिस्तान की मिलिटरी के कैंप है और 48 गंटों के बावजूद भी कोई भी अच्छी खबर पाकिस्तान की लिए नहीं आई है और बलूचिस्तान के जो एक freedom fighter है जो अपनी आजादी के लिए लड़ रही है जो human right के violation पाकिस्तान के आर्मी बलूचिस्तान के अंदर करती है उनके खिलाव जो एक हत्यार उठाकर खड़ी है उन्होंने पाकिस्तान के military camp के उपर कब जाकर रखा है अब दोस्तों एक तरफ तो military के उपर पाकिस्तान के अंदर freedom fighter ने परिशान कर रखा है और दूसरी तरफ इंडियन आर्मी ने अपना बड़ा दिल दिखाते हुए पाकिस्तान की आर्मी को फिर से याद करवाया है कि हम इस मोके की situation में पाकिस्तान को बहुती बुरे तरीके से पटकनी दे सकते हैं लेकिन फिर भी हम आज position of strength रखते हुए भी आज seas fire के उपर डटे हुए हैं दरसल आर्मी चीफ ने ये statement क्यों दी ऐसे पिछे क्या कारण है जिस कारण से आर्मी चीफ को ये statement देनी पड़ रही है दोस्तों पाकिस्तान का इतिहास रहा है आप इतिहास देख लीजिए हमें आपको बताने की जरूरत नहीं है पाकिस्तान का इतिहास उठाकर आप देखोगे तो आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान ने जब जब दो पैसे इनके हाथ में आए हैं पाकिस्तान जब जब stable हुआ है इन्होंने कश्मीर के अंदर आतंकवाद फैलान की कोशिश की है पाकिस्तान कश्मीर के आतंकवादियों को freedom fighter मानता है और आज उसी तरीके के freedom fighter बलूचस्तान के अंदर पाकिस्तान के सेना में नाक में दम कर रखा है इन्होंने और दोस्तो 48 घंटे हो गए हैं इनके केम्पों से अभी तक इनके हाथ में इनी के military camp कंट्रो में नहीं आए है situation यह है sources से खबर यह आ रही है कि army के camp के अंदर जतना असला बारूद बड़ा था वह असला बारूद उन freedom fighter के हाथ में लगया है और उस कारण से उनकी जो position of strength है आज पाकिस्तान की army पे हावी हो रही है पाकिस्तान की army के पास कोई armor weekly नहीं है आखिर वह कि secure करेंगे यही कारण है कि जिन army के जवानों की लाशो को उठाने जाते हैं उसके बाद वो जो दूसरी तरफ हिदाइन और इसे freedom fighter बैठे हैं वो गोलिया मारते हैं और उन्हें अपनी लाशे उठाने का समय नहीं मिल रहा है और तो drone तक गिरा दिये गए हैं और helicopter तक गिरान अभी भी चल रहा है हाला कि army chief ने यह statement दी है ऐसा भी नहीं है राजनात सिंग ने भी यह statement 30 अगस्त 2021 को दी थी उन्होंने कहा था कि ceasefire आज successful इसलिए है क्योंकि भारत की strength आज दिखाई दे रही है दोस्तों आज यह सारी बाते पाकिस्तान के अंदर गई तो पाकिस्तान के DGISPR जागे उन्होंने कहा कि इंडिया के chief of army staff की जो statement आई है कि power of strength के कारण आज ceasefire चल रहा है हम उन्हें बता दें कि यह एक misleading है उन्होंने कहा कि आज पाकिस्तान का जो concern है कि जो safety है people की कश्मीर के लोगों के लिए वो एक होनी चाहिए उसी कारण से यह जो ceasefire है लंबा ट लेकिन दोस्तों इस claim को bust करने के लिए भारतिये पत्तरकार भी सामनी आ गए उन्होंने कहा कि आप हमें यह बताईए कि कश्मीर के अंदर जो आतंकवाद की गतिविदियां आप करते हैं जो असला बारूत भेजते हैं जो ड्रग्स भेजते हैं और लशकर ए तयबा, जैश PISPR को मुझ छुपाने का मौका नहीं मिल रहा है, अब यह बाते तो सामने आपको पता लगी और पावर और स्टेंथ की यह जो बात करते हैं भारत के पास राफिल फाइटर जेट है, जो भारत की सीमा में रहकर पाकिस्तान के चीथड़े उड़ा सकता है, दूसरी तरफ हम पाकिस्तान को खाक में मिला कर रख दे, और बेसिकली आज तो सिचुएशन भी पाकिस्तान की इसकदर की है, कि फ्रीडम फाइटर ही 48 गंटे हो गए है, इनके मिलिटरी के केम्पो पर कबजा करके बैठे हैं, तो यह तो सारी सिचुएशन है, आपके सामने डिटेल हमने द दी,